हाल अव्यक्ति हो, चाहे दुर गटना हो या कोई ऐसा वाक्या हो कि हम उसे भूल नहीं पा रहे हैं आप सोचते हो कि मैं वो गटना भूल चुकी हूँ या व्यक्ति वो लाइफ से जा चुका है, आप आगे बढ़ चुके हो आप सही माइने में जिंदकी की परिक्षा तब होती है, काफी सालो बाद यदि व्यक्ति आपके सामने आता है या वो गटना आपके सामने होती है, उस गटना को देखकर या उस गटना का जिग्र होता है या वो व्यक्ति आपके सामने आता है आप विचलित हो रहे हो, परिशान हो रहे हो, रो रहे हो, इसका मतलब आप अभी तक वह भूले नहीं हो और आप कहते हो कि मैं लाइफ से आगे बढ़ चुका हूँ, आप आगे नहीं बढ़े हो यदि वह व्यक्ति आपके सामने आता है, या दुरगटना या घटना जो होती है आपके साथ, अब इचलित नहीं होते हो आप सामाने रहते हो, वाकरी आप लाइफ में आगे बढ़ चुके हो, उस व्यक्ति को भूल चुके हो या वो घटना घट चुकी है, अब पूरी तरह उस वाक्या से बाहर निकल चुके हो Thank you so much